Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के हमारे सेकंड मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा EMI वर्सेस GUL के बीच। देखिए, उम्मीद करता हूं जो अभी पहला मैच कनाडा वाला चल रहा है आपके लिए अच्छा जा रहा होगा। कनाडा और नेपाल वाला मेरे लिए तो देखिए बहुत अच्छा जा रहा है, और बाद में पता नहीं क्या होगा, क्योंकि भाई मैच है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन हाँ, ये जरूर क्लियर है, जो कल UAE T20 का मैच था, कल मैच था ना अबू धाबी और शारजा का, तो वो तो सबने क्लीन स्वीप किया होगा। अगर मैं अपनी बात करता हूं ना, 8 लाख से ज्यादा का प्रॉफिट अर्न किया था मैंने कल वाला जो UAE T20 का मैच था, और उम्मीद करता हूं आपने भी विन किया होगा। और कोशिश पूरी होगी इस मैच में भी उससे भी ज्यादा प्रॉफिट अर्न करें। और देखिए, ये जो मैच है ना, EMI का मैच है, और EMI एक ऐसी टीम है जो ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है। और जब टीम को पता हो ना कि हमें हारने से और हमें जीतने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो वो लोग करते हैं एक्सपेरिमेंट। तो EMI के लिए मैच होगा एक्सपेरिमेंटल मोड वाला, और GUL के लिए मैच बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो इस मैच में कौन से प्लेयर आपके लिए ट्रम्प कार्ड होंगे, इस वेन्यू का क्या रिकॉर्ड है, यानी कि जो EMI के प्लेयर हैं वो इस वेन्यू पे करते क्या हैं, GUL के कौन से प्लेयर इस वेन्यू पे अच्छे हैं, बहुत तगड़ी तगड़ी चीजें बताऊंगा मैं वीडियो में, बस आपको ध्यान से और पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। और हाँ, ये भी बता दूं, जो बंदा ऐसा है जिसने इस वीडियो पे पहला लाइक और पहला कमेंट किया, उसको पूरी IKMFAMILY की तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन। उसका रीजन क्या है, क्योंकि वो बंदा फ्री में ईयरबड्स जीत चुका है। आपको मालूम होगा अगर आप रेगुलर चैनल के सब्सक्राइबर हो तो मैं है ना वीडियोस में गिव अवे करवा रहा हूं, और ये कंटिन्यू चलेंगे, बहुत लंबे टाइम तक चलेंगे, धीरे धीरे बस थोड़े कॉन्सेप्ट चेंज होते रहेंगे, लेकिन गिव अवे चलते रहेंगे। तो चैनल पे है ना गिव अवेज कंटिन्यू चल रहे, तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाली जो वीडियो होगी ना उसमें भी ये गिव अवे होगा। फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट करो और गिव अवे विन कर लो। तो मेरे भाई सब्सक्राइब जिसने नहीं किया वो कर लो। अब क्योंकि आप देख सकते हो इस वीडियो में आपको 3 प्रोडक्ट दिख रहे होंगे, लेकिन विनर अभी तक एक ही आए हैं। गिव अवे कितने हैं? 3, लेकिन विनर अभी तक एक ही आया है। तो इसका मतलब है कि 2 विनर आने अभी भी बाकी है। इस वीडियो में 2 गिव अवे और अवेलेबल है जो आप जीत सकते हो, लेकिन वो भी आप पूरा वीडियो देखोगे तब आपको समझ में आएगा। बस इतना ध्यान रखना, गिव अवे केवल उन लोगों के लिए हैं जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं और इस गिव अवे की कंडीशंस को फुल मतलब करेंगे। और सबसे बड़ी कंडीशन क्या है पता है गिव अवे की? सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। बाकी विन कैसे करोगे इन 2 गिव अवे को वो आगे देखेंगे। पहले हम मैच की इंपॉर्टेंट चीजों को देख लेते हैं। देखिए, ये जो मैच होगा एमआई और गल्फ के बीच होगा, दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम पे ये मैच खेला जाएगा।
और इस मैच को लाइव देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, जी फाइव एक एप्लीकेशन आता है, उसको इंस्टॉल करो, फ्री में वाचिंग है, कोई आपके लिए सब्सक्रिप्शन अवेलेबल नहीं है, आराम से मैच देखो। छब्बीस बजे टूर्नामेंट का मैच होगा और आठ आठ बजे मैच खेला जाएगा। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहूंगा, जिस टीम से कल मैंने आठ लाख से ज्यादा का प्रॉफिट उठाया है ना, वो टीम आपको कहां मिली थी? वो टेलीग्राम पे मिली थी और सबने प्रॉफिट उठाया था। तो मेरे भाई इस मैच की भी टीम जो आपको मिलेगी ना, वो टेलीग्राम पे मिलेगी, जिसका लिंक वीडियो में डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है और जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में अवेलेबल है। तो जो भी ऐसे बंदे हैं जो Telegram Channel से नहीं जुड़े वो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल जो स्मॉल लीग की टीम होगी वो आप लोगों को यहीं पे मिलने वाली है। या कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक दिया है, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करना ही है, लेकिन पिच रिपोर्ट हो गई। देखिए कई बार क्या होता है, पिच रिपोर्ट बहुत गंदा भी काम करती है। जैसे कल वाला मैच ही ले लो, बिल्कुल फ्लैट विकेट, यानी कि बैट्समैन जहां हंड्रेड करना चाहिए था ना, वहां टीम नब्बे पे ऑल आउट हो रही है। सौ में से नब्बे मैचेस में पिच रिपोर्ट सही और दस मैच में पिच रिपोर्ट अनएक्सपेक्टेड होती है। तो पिच की जो मतलब कंडीशन होगी कि भाई बैट्समैन अच्छा करेंगे, बॉलर्स अच्छा करेंगे, ये सब मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और कमेंट बॉक्स में लिंक है, जहां से आपका मन करे ज्वाइन कर सकते हो। आ, उसके अलावा फाइनल टीम वगैरह जो भी होगी, है ना। देखिए वेन्यू की बात करते हैं, वेन्यू पे ये पिछला मैच है और आपको एक चीज देखने को मिलेगी, गल्फ की टीम ने डीसी दुबई कैपिटल्स को एक सौ सात रन पे ऑल आउट कर दिया था, उन्नीस रन से ये मैच जीत गई थी। भाई मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था जब मैंने स्कोर कार्ड देखा था ना कि भाई कैसे हार गई, मतलब डीसी की टीम एक सौ उनतीस रन चेज नहीं कर पाई। और यहां पे चेजिंग आप देखोगे ना, मतलब इस इन दो मैचेस के अलावा, मतलब आप देखिए यहां पे पिछले जो चार मैच खेले गए हैं उसमें दो तो जीती है बैटिंग करने वाली और दो बॉलिंग करने वाली। अभी विकेट्स बहुत स्लो हो गया है और जैसे जैसे मैच चलता जाता है वैसे वैसे विकेट स्लो होता जाता है। तो करना क्या होगा मोस्टली, देखिए मुझे जहां तक उम्मीद है ना, देखिए EMI की टीम जो है ना वो थोड़ी स्ट्रॉन्ग ज्यादा है, वो अगर बॉलिंग भी करेगी ना तो भी वो मैच जीत सकती है, लेकिन थोड़ा फंस जाएंगे वो लोग। बस ये ध्यान देना। देखिए सिंपल सी बात बता देता हूं मैं, यहाँ पे बॉल फर्स्ट लिखा हुआ है लेकिन आप बैट फर्स्ट एक्सपेक्ट करना। जो टीम पहले टॉस जीतेगी वो बैटिंग करनी चाहिए, क्योंकि पिछले दो मैचेस में विकेट बहुत ही स्लो हो गया है सेकेंड इनिंग में। अब EMI थोड़ी अलग टीम है, EMI बॉलिंग भी करेगी ना तो भी जीत जाएगी, क्योंकि बहुत ही तगड़ी टीम है वो। आ, बस हाँ, अगर ऐसा हुआ जैसे कल अबू धाबी में रसल जैसे प्लेयर नहीं खेले, उनको पता है कि हमारा कोई मतलब ही नहीं है खेलने का, हम मतलब हारेंगे तो भी कोई फर्क तो पड़ने वाला है नहीं। तो अगर ऐसा होता है पूर्ण जैसे प्लेयर नहीं खेलते हैं तो फिर गेम थोड़ा गल्फ के फेवर में आ सकता है, क्योंकि फिर EMI कमजोर हो जाएगी। देखिए पिछले मैच में पेसर्स ने दस विकेट लिए थे और स्पिनर्स ने पांच विकेट लिए थे, बैलेंस विकेट है। अब देखिए पहली इनिंग में इतना तो स्कोर एक्सपेक्ट कर ही रहा हूं मैं, वैसे होना तो नहीं चाहिए क्योंकि इतना स्कोर हो नहीं रहा है जनरली। और बाकी अब क्योंकि दोनों टीमें अच्छी, EMI स्पेशली बैटिंग करती है, इतना होना चाहिए। और अगर गल्फ बैटिंग करती है तो कम से कम एक सौ चालीस का तो स्कोर आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हो।
वेदर बारिश के तो कोई चांस ही नहीं है। देखिए गल्फ की टीम आठ मैच खेली है, चार विन किए, चार हारी है। एमआई की टीम आठ मैच, ये तो क्वालिफाई कर चुकी है, इसके बारे में तो बात ही करने की नीड नहीं है, ये पिछले मैच हो ही गए। प्लेइंग इलेवन की हम बात करते हैं। देखिए वसीम मोहम्मद और कुशाल परेरा ओपन करेंगे, फ्लेचर वन डाउन, फिर उसके बाद ड्वेन ब्रावो, फिर अंबाती रायडू, फिर वकार सलाम खेल, Odean Smith, Akeal Hosein, Trent Boult, Fazal Farooqi और मोहम्मद रोहित। यानी कि इसका मतलब निकोलस पूरन इस मैच में नहीं खेलेंगे, ठीक है। और उसके बाद बैटिंग ऑर्डर में भी चेंजेस हो सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ओडेन स्मिथ है वो वकार सलाम खेल से पहले आ जाए और डीजे ब्रावो से पहले अंबाती रायडू आ जाए, ये पॉसिबिलिटी बनती है, आराम से हो सकता है, क्योंकि टीम को पता है कि खेलने से कोई मतलब तो बनता नहीं है और ये इनके बेंच के प्लेयर्स हैं। ऐसा हो सकता है जैसे टीम पहले बैटिंग करती है तो विल स्मिथ जो है ना प्लेइंग इलेवन में आ जाए, ओपन कर ले, और बॉलिंग करती है तो सब्स्टिट्यूट में हो जाए। ये आपको बताइए कि सब्स्टिट्यूट का रोल इनका चलता ही है। ट्रेंट बोल्ट, फैजल फारूकी और अकील हुसैन, ये एक्सपेक्टेड है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे। फैजल फारूकी और बोल्ट कंफर्म आते ही है डेथ में, लेकिन इनके साथ ओडेन स्मिथ आएगा। अब देखते हैं यहां से प्लेयरों का रिकॉर्ड इस वेन्यू का। वसीम मोहम्मद जो इस वेन्यू पे भाई किंग मैं बोल सकता हूं, क्योंकि इस वेन्यू पे ही नहीं बल्कि दुबई के जितने भी वेन्यूज है ना सब पे बंदे का रिकॉर्ड शानदार है। और अभी दुबई के जितने भी बैट्समैन खेल रहे हैं ना उसमें सबसे अच्छा इनका रिकॉर्ड है और सबसे बढ़िया प्लेयर भी है ये दुबई का, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, नो डाउट कंफर्म पिक करना। कुशाल परेरा की बात आती है तो भाई इस वेन्यू पे अगेंस्ट तो पहला मैच होगा, इस वेन्यू पे इन्होंने मैचेस जो खेले उसमें रिकॉर्ड इनका अच्छा लगा मेरे को, तो एक मैच में जीरो है, बाकी में तो अच्छा ही है। फ्लेजर की बात करते हैं, गल्फ के अगेंस्ट तीन मैच खेला है, दो में फ्लॉप, एक में अट्ठाईस, और इस वेन्यू पे ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस रहा है। डीजे ब्रावो की हम बात करते हैं तो अगेंस्ट गल्फ इन्होंने तीन मैच खेले और तीनों में इनके विकेट्स हैं। वेन्यू पे आप देखोगे तो वेन्यू पे इन्होंने पांच मैच खेले, दो मैच में विकेट है। उसके बाद अंबाती रायडू है जिनका वेन्यू पे रिकॉर्ड ती, तीन में खराब, एक में दो में अच्छा, और इस वेन्यू पे इन्होंने पच, क्या नाम है, इस टीम के अगेंस्ट इन्होंने 25 रन का स्कोर किया है। वकार सलाम खेल ने एक विकेट लिया था इस टीम के अगेंस्ट और इस वेन्यू पे एक विकेट 25 रन देके। ओडेन स्मिथ का दोनों जगह पहला मैच होगा। अकील हुसैन की अगर हम बात करते हैं तो गल्फ के अगेंस्ट एक मैच खेला है जिसमें ये विकेट लेस है, और इस वेन्यू की अगर हम बात करते हैं तो इन्होंने दो विकेट निकाले हैं। बोल्ट की बात करते हैं तो बोल्ट ने तीन विकेट लिए गल्फ के अगेंस्ट, और बोल्ट नो डाउट अगर टीम पहले बॉलिंग करती है ना तो कैप्टनसी का बेहतरीन चॉइस है। और वेन्यू की हम बात करते हैं तो वेन्यू पे तो है ही अच्छा रिकॉर्ड। देन उसके बाद मोहम्मद रोहित और वहीं पे फैजल फारूकी है। मोहम्मद रोहित ने एक मैच खेला था इस वेन्यू पे और वो शायद पता नहीं किस टीम के अगेंस्ट था, लेकिन उस मैच में इन्होंने तीन विकेट लिए थे, लेकिन अगेंस्ट इनका पहला मैच होगा। फैजल फारूकी की हम बात करते हैं तो वेन्यू पे भी इनका रिकॉर्ड सुपर्ब है और अगेंस्ट भी अच्छा है। देखिए स्मॉल लीग के मस्ट नीडेड प्लेयर हैं फैजल फारूकी, ट्रेंट बोल्ट और अकील हुसैन भी है इंपॉर्टेंट। और ये प्लेयर जिनको पता है ना हमें कि भाई लेना है तो उनके बारे में बात करने से कोई मतलब ही नहीं बनता है। ये इनके बेंच के प्लेयर है जिसमें विल स्मिथ आपको मतलब जैसे टीम बैटिंग करेगी ना पहले तो ओपनिंग करता हुआ नजर आएगा। अब देखिए ये पिछले मैच का मतलब इनका परफॉर्मेंस है, पूरन तो खेलेगा नहीं। देखिए कुशाल परेरा और वसीम मोहम्मद पिछले मैच में ओपन किए थे जिसमें कुशाल परेरा 65 रन, तीन हाईएस्ट स्कोरर थे रायडू, पूरन और परेरा। और बॉलिंग में देखोगे फारूकी जो सबसे ज्यादा विकेट में निकाले, सिवाय मोहम्मद रोहित के सबको विकेट मिला था। उसके बाद सेकंड लास्ट मैच की हम बात करते हैं तो इस वाले मैच में फिर से कुशाल परेरा टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे, टीम डेविड विकेटलेस थे और इस मैच में जो विकेट लिए थे सबने लिए थे, जिसमें सबसे ज्यादा विकेट वकार सलाम खेल ने लिए। सेकंड टीम है गल्फ की टीम, जो अच्छी टीम है लेकिन एमआई एमिरेट से थोड़ी कमजोर, लेकिन अब मुझे लगता है कि टक्कर दे देगी, क्योंकि ना इनके पास पूरन है जो मतलब पूरा गेम चेंजर है, पूरन तो कहां खेलेगा, तो इसलिए अब ये टक्कर दे सकते हैं। देखिए जेम्स स्मिथ, जेमी स्मिथ के साथ जो है ओपन करेंगे, क्रिस लिन जो है वन डाउन, फिर जॉर्डन कॉक्स, फिर Shimron Hetmyer, Gerhard Erasmus, Ayaan Afzal Khan, Jamie Overton, Chris Jordan, Dom Drakes और वहीं पे जोहेब जुबैर, जो बहुत ही अच्छी लाइनअप है टीम की, बहुत अच्छी है लिटरली। और अगर हम बात करते हैं इनके मेन बॉलर्स की, तो Ayan Khan, Jamie Overton, Jordan, Dom Drakes और जुबैर जुएब है। छठे नंबर पे इनके पास रहने वाला है ग्राहड इरास्मस, ठीक है। हम बात करते हैं पावर प्ले और डेथ की, तो जेमी ओवरटन, इरास्मस और मुजरा मुजरबानी, देखिए पता है क्या सीन है, जब पहले बॉलिंग करेगी ना टीम तो प्लेइंग इलेवन में रहेगा और बैटिंग करेगी तो सब्स्टिट्यूट में रहेगा। तो ये है ना ओवरटन और इरास्मस के साथ पावर प्ले में आएगा और डेथ में भी आएगा, लेकिन डेथ में जॉर्डन और डॉम ड्रेक्स आएंगे और वहीं पे डॉम ड्रेक्स के अलावा जेमी ओवरटन भी आएगा और ये इनके बेंच के प्लेयर हैं। अब प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं ईएमआई के अगेंस्ट की किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। देखिए जेम्स विंस की हम बात करते हैं तो जेम्स विंस ने ईएमआई के अगेंस्ट तीन मैच खेले और तीनों में इनका अच्छा परफॉर्मेंस है। और अगर वेन्यू की हम बात करते हैं तो वेन्यू पे इनका ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। जेमी स्मिथ ने एक मैच खेला जिसमें सत्रह रन इन्होंने बनाए हैं और वेन्यू पे इन्होंने चार मैच खेले जिसमें टोटली ये फ्लॉप रहे हैं। देखिए जेमी स्मिथ का सबसे बड़ा माइनस पॉइंट पता है क्या है, ये हर बॉल पे फोर सिक्स मारना चाहता है, जो भाई हर मतलब पॉसिबल नहीं है यार। और इस मैच में तो बोल्ट जैसे प्लेयर खेलेंगे, तो मैं बिल्कुल भी उम्मीद नहीं करूंगा इनसे स्मॉल लीग में लेने की। बाकी मिनी जेल वगैरह में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि अगर बोल्ट जैसे प्लेयर को खेल लिया ना तो मिडल ऑर्डर के अंदर जब मतलब मिडल ओवर्स जो आएंगे ना तबाही मचा देगा। बस बोल्ट जैसे प्लेयरों को खेलना होगा पावर प्ले के अंदर। फिर क्रिस ली ने एक बहुत ही बड़ा और इंपॉर्टेंट प्लेयर, फिर जॉर्डन कॉक्स है, इस टीम के अगेंस्ट एक मैच खेला जिसमें जीरो रन पे गया था। Then Shimron Hetmyer हैं पंद्रह, जीरो और तेरह, और वेन्यू पे आप देखोगे तो सुपर रिकॉर्ड है, वेन्यू पे बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। इरास्मस की बात करते हैं बीस और बारह रन ईएमआई के अगेंस्ट, और वेन्यू पे आप देखोगे तो वेन्यू पे इनका रिकॉर्ड एवरेज है, मतलब ठीक ठाक है। अयान अफजल खान का ईएमआई के अगेंस्ट पहला मैच होगा और इस वेन्यू पे इनका रिकॉर्ड अच्छा है। Then Jamie Overton है, जेमी ओवरटन ने इकतालीस रन का स्कोर किया था इस टीम के अगेंस्ट। और अगर हम बात करते हैं बॉलिंग की तो वेन्यू पे मतलब इस वेन्यू वेन्यू की बॉलिंग की तो दो विकेट है तीन मैच में। और जॉर्डन की हम बात करते हैं तो पिछले तीन मैच में छह विकेट है। लेकिन जॉर्डन केवल तब भी इंपॉर्टेंट है जब पहले बॉलिंग आती है। पता है क्यों? क्योंकि बॉलिंग आती है डेथ में आता है, ये कंफर्म आएगा और वहां विकेट मिलते हैं इनको। और अगेंस्ट के अलावा वेन्यू पे इनका ठीक ठाक रिकॉर्ड है। डॉम ड्रेक्स ने दो मैच खेले जिसमें तीन विकेट और इक्कीस रन है, और वेन्यू पे आप देखोगे तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस है हर मैच में। जुबैर जुहैब का पहला मैच होगा ईएमआई के अगेंस्ट और इस वेन्यू पे इन्होंने एक विकेट लिया हुआ है। और ये इनके बेंच के प्लेयर है जिसमें बहुत ही कम चांस है कि कोई खेलेगा। बस मुजराबानी का सीन मैंने आपको बता ही दिया है कि जैसे टीम बॉलिंग करेगी तो प्लेइंग इलेवन में और बैटिंग करेगी तो सब्स्टिट्यूट में, और ये बेंच के प्लेयर है। अब यहां से पिछले मैच के हाईएस्ट स्कोरर जेम्स विंस और शिमरोन हेटमायर थे और बॉलिंग में सबको विकेट मिला। और ये वाला मैच जो इन्होंने पिछला जीता था ना, सुपर था भाई, बहुत ही तगड़ा मैच था, यकीन नहीं हो रहा था मेरे को तो स्पेशली कि जीत गए थे। उसके बाद सेकंड लास्ट मैच में टीम के हाईएस्ट स्कोरर हेटमायर और क्रिस लिन, बॉलिंग में सबको विकेट मिला था जिन्होंने बॉलिंग की, चार विकेट सबसे ज्यादा थे जो जुबैर जुहैब ने लिए। और थर्ड लास्ट मैच में आप देखोगे तो एक बार फिर से शिमरोन हेटमायर टीम के हाईएस्ट स्कोरर, बॉलिंग में जेमी ओवरटन और जॉर्डन और वहीं पे रासमस के अलावा तीन बॉलर्स ने जो बॉलिंग की थी, जुबैर जुहैब, कार्लोस ब्रेथवेट और मुजराबानी ने तीन मतलब चार विकेट लेते तीनों ने। अब हम बात करते हैं गिव अवे की। देखिए स्टार्टिंग में अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने बोला था कि फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट वाला तो विनर आएगा ही, लेकिन दो गिव अवे अभी भी बचे हुए हैं। तो इस वीडियो पे जिसके कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक आएंगे ना वो बंदा विनर आएगा, सबसे ज्यादा लाइक। और दूसरा मैं जो अब देखिए आप कमेंट करते हो तो जरूरी तो नहीं है कि आपके कमेंट पे सबसे ज्यादा लाइक आए ही, और कमेंट एक करना, देखिए सिंगल कमेंट अलाउड, ठीक है, कमेंट एक ही करना, अगर आप डबल ट्रिपल चौबल कमेंट करते हो तो प्राइज नहीं मिलेगा, ठीक है, विनर ही नहीं आओगे, कंफर्म है ये तो। तो करना क्या है आपको कि एक कमेंट करना है और मैं उस कमेंट में अगर मैं क्या करूंगा, एक तो सबसे ज्यादा जिसके लाइक आएंगे कमेंट पे उसको विनर बनाऊंगा और एक रैंडम सेलेक्ट करूंगा, क्योंकि रैंडम इसलिए सेलेक्ट करता हूं क्योंकि जरूरी तो नहीं है ना कि सबके कमेंट पे लाइक आए ही, तो रैंडमली अगर आपका नंबर आता है तो आप भी विनर बनोगे। तो इस तरीके से तीन गिव अवे, और इस गिव अवे की सबसे बढ़िया खासियत पता है क्या है, ये गिव अवे सेम डे में क्लियर है, मतलब ऐसा नहीं होगा आ, कि सात दिन बाद रिजल्ट आएगा, नहीं, आज वीडियो बनी है, जैसे डेडलाइन हो जाएगी मैच की तुरंत गिव अवे रिजल्ट डिक्लेयर। तो ये आप लोग के लिए बढ़िया चीज है, तो उम्मीद करता हूं आप लोग पार्टिसिपेट जरूर करना जो भी वीडियो को देख रहे हैं। चलिए अब हम टीम की बात करते हैं। फाइनल टीम तो मैंने बता ही दिया है कि टेलीग्राम पे आपको मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना। एक और चीज बताना भूल गया था मैं, देखिए चैनल का लोगो जरूर लगा लेना। अगर आपने चैनल का लोगो नहीं लगाया ना, कहां पे, आपकी प्रोफाइल में आप जो कमेंट करोगे ना उस प्रोफाइल में लोगो लगा लेना, क्योंकि मैं विनर केवल उन्हीं को दूंगा जो लोगो लगा रखे, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलिए टीम की बात कर लेते हैं। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी, उसमें कोई डाउट ही नहीं है। अभी जो मैं टीम बना रहा हूं ना वो डेमो टीम है, टीम टॉस के अकॉर्डिंग चेंज होगी। देखिए निकोलस पूरन तो खेलेगा नहीं तो मैंने इनको पिक किया नहीं है, केवल एक प्लेयर पिक किया जो कुशाल परेरा है। बैटिंग सेक्शन में आप आओगे जेम्स विंस, क्रिस लिन, इन दो को तो मतलब पिक करना ही करना है, और तीसरा वसीम मोहम्मद। फिर आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में जेमी ओवरटन जो मस्ट नीडेड प्लेयर होगा, बहुत ही तगड़ा प्लेयर है, तो मैंने केवल इसी को लिया है। फिर आ जाइए बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट, क्रिस जॉर्डन, क्योंकि ये जो विकेट है ना वो बॉलर्स के लिए बहुत अच्छा है। आपने देखा ही था ना पिछले इसी वेन्यू पे एक सौ उनतीस रन टारगेट चेंज नहीं हुआ था। तो मैं जो टीम बना रहा हूँ ना, वो बॉलर्स के फेवर में टीम बना रहा हूँ, और क्योंकि बॉलर्स यहाँ पे ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसी के अकॉर्डिंग टीम है। देखिए ये मेरी स्मॉल लीग की डेमो टीम है। पूरन अगर होता ना तो मेरी पूरी टीम चेंज हो जाती, क्योंकि पूरन अकेले गेम फिनिश कर देता, लेकिन पूरन खेलेगा नहीं। हाँ, मेरी एक टीम में फॉल्ट है और वो क्या है, जुबैर जुहेब को हटा के आपको डीजे ब्रावो को लेना है, ठीक है, क्योंकि डीजे ब्रावो खेलेगा। और कैप्टन मेरा रहेगा जेमी ओवरटन और वाइस कैप्टन मेरा मोस्ट लाइकली देखिए मैं वीसी बोल्ट को करूंगा। बाकी अदर साइड में ऑप्शन आपके लिए ब्रावो है, फारूकी भी बहुत तगड़ा है, बहुत ही तगड़ा, फारूकी भी काफी अच्छी फॉर्म में चल रहा है। तो ये मेरी डेमो टीम है और बाकी जो भी चेंजेस होंगे टीम के अंदर वो टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दिए जाएंगे। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। और इन्वेस्टमेंट आपको नॉर्मल करना है, ना ज्यादा हाई ना ज्यादा कम, और ट्राई करना सेवन फोर में इन्वेस्टमेंट हो, जैसे लीग इलेवन एप्लीकेशन हो गया, लीग इलेवन एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो के अंत तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।